भारतिय राज्य उत्तराखंड में गिरिराज हिमालय की केदार नामक चोटी पर स्थित देश के बारा जोतिरलिंगों में से एक सर्वोच केदारेश्वर जोतिरलिंग का मंदिर बना हुआ है रहसियों से भरे इस केदारनाथ धाम और मंदिर के संबंध में कई कथाईं जुड़ी हुई हैं आओ जानते हैं कि कब और क्यों केदारनाथ का मंदिर 400 साल तक बर्फ में तबा रहा और क्या है इस मंदिर के छह रहस्य पहला रहस्य केदारनाथ धाम में एक तरफ गरीब 22,000 फुट मुचा केदार दूसरी तरफ 21,600 फुट मुचा खर्चकुंड और तीसरी तरफ 22,700 फुट मुचा भरतकुंड का पहाड न सिर्फ तीन पहाड बलकी पांच नदियों का संगम भी है यहां मंदाकिनी, मधुगंगा, शीरगंगा, सरस्वती और स्वर्णगौरी इन नदियों में अलकनन्दा की सहायक मंदाकिनी आज भी मौजूद है इसी के किनारे है केदारेश वर्धा यहां सर्दियों में भारी बर्फ और बारिश में जबरदस्त पानी रहता है फुट मूचे, 187 फुट लंबे और 80 फुट चोड़े मंदिर की दिवारे 12 फुट मोटी है यहां आश्चर यही है कि इतने भारी पत्थरों को इतनी हुचाई पर लाकर बतराश कर कैसे मंदिर की शकल दी गई होगी खास कर यह विशालकाय छत कैसे खंभो पर रखी गई पत्थरों को एक दूसरे में जोडने के लिए इंटरलोकिन तक्नीक का इस्तिमाल किया गया है तीसरा रहस्य यह मंदिर मौजूदा मंदिर के पीछे सर्वप्रथम पांड़वों ने बनवाया था लेकिन पक्त के थपेडों की मार के चलते यह मंदिर लुप्ध हो गया तब इस मंदिर का निर्मान 508 इसा पूर्व जन में और 476 इसा पूर्व देहत्याग गए आदिशंकराचार्य ने करवाया था इस मंदिर के पीछे ही उनकी समाधी है इसका गर्भगरे अपेक्शाकरित प्राचीन है जिसे अस्सीवी शताब्दी के लगभग का माना जाता है पहले दस्वी सदी में मालवा के राजा भोज द्वारा और फिर तेरहवी सदी में मंदिर का जिर्मुधार किया गया चौथा रहस्य दीपावली महापर्व के दूसरे दिन के दिन शीत वे तुम्हें मंदिर के द्वार बंद कर दिये जाते हैं छे माह तक मंदिर के अंदर दीपक जलता रहता है पुरोहित ससम्मान पट बंद कर धगवान के विग्रह एवन दंडी को छे माह तक पहाड के नीचे उखी मठ में ले जाते हैं छे माह बाद मई माह में केदारनाथ के कपाट खुलते हैं तब उतराखन की यात्रा आरंध होती है छे माह मंदिर और उसके आसपास ऊई नहीं रहता है लेकिन आश्चर्य की बाद की छे माह तक दीपक भी जलता रहता और निरंतर पूजा भी गोती रहती है कपाट कुन्ने के बाद यह भी आश्चर्य का विशय है कि वैसी की वैसी ही साफ स्पाई मिलते हैं जैसे की छोड़ कर गए थे पाँचवा रहसित 16 जून 2013 की रात प्रकृती ने कहर बरबाया था जल प्रले से कई बड़ी और मजबूत इमारते ताश के पत्तों की तरहे ढहकर पानी में बह गई लेकिन के दार्णात के मंदिर का कुछ नहीं बिगड़ा आश्चर्य तो तब हुआ जब पीछे पहाड़ी से पानी के बहाव में लुढ़कती रुख गई उस चट्टाव के रुखने से बाण का जल दो खागों में बिल्खत हो गया और मंदिर कहीं ज्यादा सुरक्षित हो गया इस प्रले में लगधत 10,000 लोगों की मौत हो गई थी चटा रहसित पुराणों की भविष्य वानी के अनुसार इस समूचे क्षेत्र के तीर्थ लुख्थ हो जाएंगे माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायन परवत आपस में मिल जाएंगे बदरीनाथ का मार पूरी तरह बंद हो जाएगा और भख्थ बदरीनाथ के दर्शन नहीं कर पाएंगे पुराणों के अनुसार बर्दमान बदरीनाथ धाम और केदारेश्वर धाम दुख्थ हो जाएंगे और वर्षों बाद भविश में भविश्य बदरी नामक नए तीर्थ का उद्कम होगा नित्रों अब जानिये 400 सालों तक कैसे बर्ख में दबा रहा के दारनाथ का मंदिर और जब बर्ख से बाहर निकला तो पूर्नत सुरक्षित था देहरादून के वाडिया इंस्टिट्यूट के हिमालियन जियोलोजिकल बैग्यानिक विजय जोशी के अनुसार 13-17 शतावदी तक यानी 400 साल तक एक छोटा हिमिव आया था जिसमें हिमालय का एक बड़ा छेत्र बर्ख के अंदर दब गया था उसमें यह मंदिर छेत्र भी था बैग्यानिकों के अनुसार मंदिर की विवार और पत्थरों पर आज भी इसके निशान देखे जा सकते हैं दर असल केदारनाथ का यह इलाका चोराबरी ग्लैशियर का एक हिस्सा है वैग्यानिकों का कहना है कि ग्लैशेरों के लगादार दिखलते रहने और चट्टानों के किसकते रहने से आगे भी इस तरह का जलप्रलय या अन्य प्राक्रितिक आप दाएं जारी रहेंगी